हेलो दोस्तों, अगर आपके भी गले में दर्द होता है या गले में सूजन आ गई है या इन्फेक्शन हो गया है या Tonsil बढ़ गए हैं, उनमें पस पड़ गई है, कई बार बच्चों को गले में दर्द होता है, सूजन आ जाती है और उसी सूजन की वजह से उनको बुखार भी आ जाता है। तो जो आज की होम रेमेडी है ना, बच्चों से लेके बड़ों तक है, तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि जो ये मौसम चल रहा है ना, सभी को कफ और कोल्ड की शिकायत हो रही है, उसी से बुखार भी आ जाता है। तो इसलिए मैं आज आपके लिए एक ऐसी होम रेमेडी लेके आई हूँ जो बहुत ही ज़बरदस्त है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो हमें क्या चाहिए, गैस पे मैंने एक पैन रख दिया है, उसमें ले रही हूँ मैं लौंग। तो देखिए लौंग फूल वाली लौंग है सारी। तो अब मैं इसमें लूँगी साबुत काली मिर्च। तो आपको पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है, साबुत काली मिर्च लेनी है। अब दोस्तों हमें इसको हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो ये देखिए ये चटकने लगी हैं और लौंग और जो काली मिर्च थी ना वो दोनों अच्छे से भुन गई हैं। हमने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है। मैं इसको निकाल लेती हूँ एक कटोरी में। तो ये देखिए अब मैंने इसको एक कटोरी में निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, फिर से गैस पे पैन रखना है और जो मसाले वाली इलायची होती है ना, उसके हमें बीज लेने हैं, बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तो ये बीज भी मैंने हल्के से ड्राई रोस्ट करने हैं। तो मैंने चार इलायची के बीज लिए हैं, ये देखिए अब मैं इसको भी कटोरी में निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, फिर से गैस पे पैन रखना है और जो शहद होता है ना, तो ये पतंजलि का शहद लिया है मैंने, आपके पास जो भी हो ना आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा गुड़। अब मैं इसके अंदर डालूंगी, ये है दालचीनी का पाउडर। अगर आपके पास दालचीनी साबुत है ना तो उसको कूट के लें। एक चम्मच डाला है मैंने दालचीनी का पाउडर, आधा चम्मच ले रही हूँ काला नमक। अब मैं ले रही हूँ आधा चम्मच जिंजर पाउडर। इन सबको डाल दिया है। अब मुझे थोड़ी सी अदरक कद्दूकस करनी है। अब हमें अदरक कद्दूकस करके इसका सिर्फ रस निकालना है। तो चलनी ले रही हूँ। अब मैं इसमें इसका रस निकाल रही हूँ। तो ये देखिए मैं इसके इसके अंदर डाल देती हूँ। अब इसका रस चम्मच से दबा दबा के निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए इसका अच्छे से रस मैंने निकाल लिया है चम्मच को दबा दबा के। अब हमें क्या करना है, इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको पकाना है। तो इसको पकाने में कम से कम पाँच से छः मिनट का टाइम लग जाता है। तो ये देखिए इतने जब तक ये पक रहा है, इतने मैंने लिया है जिसमें हम अदरक कूटते हैं ना वो। अब मैं इसको क्रश कर लेती हूँ, जो मैंने लौंग, मसाले की इलायची और काली मिर्च को भूना था, तो मैंने इसको क्रश कर लिया है। अब जो ये पाउडर है ना वो सारा मुझे उसके अंदर डालना है, शहद के अंदर। तो ये देखिए मैंने सारी चीज़ें शहद में डाल दी हैं। अब मुझे इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे कम से कम पाँच से छः मिनट पकाना है इसी तरीके से।
तो ये देखिए जो गुड़ भी था ना वो मेल्ट हो गया है। तो ये देखिए अभी भी इसमें बबल्स पड़ रहे हैं और मैं इसको कंटिन्यू चला के पका रही हूँ। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है, मैं इसको ठंडा कर रही हूँ। तो मैंने इसको कटोरी में निकाल लिया है। अब मेन बात आती है कि हमें लेना कैसे है। तो इसकी थिकनेस देखिए, ये देखिए। अब जो बड़े हैं ना, खाना खाने के बाद आपको एक चम्मच लेनी है और जो बच्चे हैं ना तो बच्चों को सिर्फ इतनी क्वांटिटी देनी है। ये देखिए, इसको दो बार दें, सुबह और शाम। उसको उंगली से चटाओगे ना तो बच्चे आराम से चाट लेंगे। और जो बड़े हैं उनको आधा चम्मच सुबह और शाम, ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है। खाना खाने के बाद आधा चम्मच सुबह ले लें और खाना खाने के बाद आधा चम्मच शाम को ले लें। तो यकीन मानिए जो गले का इन्फेक्शन है ना, गले की सूजन है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और आप दो दिन में इतना अच्छा रिजल्ट देखेंगे। इससे जो खांसी है ना वो भी आपकी नहीं उठेगी। बच्चों को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा गले की खराश में, सूजन में, Tonsil में, जो उसके अंदर पस पड़ गई है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा एक बार। आप तला भुना बिल्कुल ना खाएं जब गले में इन्फेक्शन हो जाए और खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। अगर आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।